Hello Friends, Welcome back to our Channel In today's video I want to tell you how to solve auto restart problem इस device में auto restart और Samsung logo stuck problem ठीक कैसे करें? मेरा जो Samsung device है यह हर दिन 1-2 पर auto restart होता है और कभी-कभी restart के दोरण Samsung logo पर अटक जाता है अब जड़ा सोचिए किसी के साथ आप phone पर बात कर रहे हैं या कोई game खेल रहा है या कोई काम कर रहे है अगर उस वक्त phone restart होते है तो कैसे लगेगा दोस्तो अज की इस वीडियो में इस problem को ठीक काने का मेरा जो experience रहा है वो मैं आपके साथ share करूँगा वीडियो में कुछ important step दिखाऊंगा अगर आप सही से follow करेंगे तो आपको भी problem solve हो जाएगा नमबर वान force restart कभी कभी software crash होने के करण आटो restart या लोगों पर अटक जने का problem हो सकते हैं इस हालत में phone को normal तरीके से restart करना possible नहीं होगा इसलिए force restart करना पड़ेगा अब side में power button and volume minus button को एक साथ दबाए रखना है 10 से 15 सेकंड बाद phone हलका सभाइबेट होगा अग डिस्प्ले के उपर सेंप्संग की लोगो आएगा तब छोड़ देना उसके बाद device अपने आप restart हो जाएगा दोस्तों अगर आपका device इस तरीके से on हो गया है तो second step follow कीजिए तैकि ये दूबारा auto restart ना हो सके इस device में एक special features दी गई है जब आपका phone ज्यादा गरम हो जाएगा या कोई टेकनिकल इसू रिडेट करेगा ताब वो automatic restart होगा इससे device की performance ठीक रहते हैं अगर आप इस features को बंद करना चाहते हैं तो phone की settings open करें settings open करने के बाद scroll करती हुए नीचे की ओर जाएए इसके बाद device के आया फिर से नीचे की ओर जाके auto optimization पे क्लिक करें दोस्तों यहां पर एक option देखने को मिलेगा auto restart अगर यह on किया हुआ है तो उसे बंद कर दीजिए इससे आपका device auto restart होना बंद हो जाएगा इसके अलबा आप अपने device की internal storage कम से कम 20-35% खाली रखिए अगर कोई फालतु की आप install किया हुआ है तो उसे uninstall कर सकते हैं गेम खेलते समाए या किसी काम करते समाए अगर फोन ज़्यादा गरम हो जाए तो कुछ समाई के लिए फोन को side में रख दीजिए इससे device की performance बहतर होगा और feature में ऐसा कोई problem नहीं आएगा दोस्तो अब यह दोनों process apply कर लिया है अगर इससे आपका problem solve हो जाते है तो ठीक है अगर नहीं हुआ है तो जान लेकि आपके फोन की hardware में serious कोई problem हुआ है हम लोगों ने कहीं पर notice किया है कि इस तरह का problem जहातर फोन में software update करने के बाद ही होता है software update करने कोई बूड़ी बात नहीं है लेकिन कभी-कभी software update में बाग या ग्लीच के वाएसे motherboard damage हो जाते हैं अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो मुझे comment करके बताइए दोस्तो इसके केबल एक ही free solution है hard reset अब अपना फोन को एक बर hard reset करके देख साकते हैं hard reset करने से अपके फोन में जितने साड़े important data वागरा होगा जैसे कि photo, video, apps जो भी है सब कुछ delete हो जाएगा तो सबसे पहले power button and volume down button को एकसाथ hold करके रखना है जब display off हो जाए तुरंद power button and volume plus button को प्रेस करके रखना है फिर Samsung का require remote activate हो जाएगा Samsung require remote में कुछ इस तरह के interface देखने को मिलेगा इसी interface में अमरे mobile का task इन बिल्कुल काम नहीं करेगा कोई भी settings एकसेस करने के लिए power button और volume key का इस्तेमल करना होगा यहाँ पे reboot system now select है अब phone को format करने के लिए volume down button को प्रेस करके wipe data और factory reset में जाना है next एक बार power button दबाए wipe all user data मतलब screen lock के साथ साथ पूरा phone format होने जा रहा है इसके बाद एक बार volume down button को प्रेस कीजिए फिर power button दबाए कुछ इस सेकंड में phone का start data delete हो जाएगा data format होने में कभी कभी 10 से 20 में लग सकते है मेरा phone में बोड़ी पूरा खाली था इसलिए बाद जल्दी हो गया है यह रिबूर सिस्टेम नाव option selected है तो अब एक बार power उन दबाए फिर आपका device automatic चाले हो जाएगा mobile चाले होने में थोरा सामाई लगता है तो आप tension ना करें दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर हमारा device स्टार्ट हो गया है दोस्तो हार्ड डिसेट करके 90 लोग का प्रॉल्म ठीक हो गया था अगर आपके किस्मत वाके ही खराब है तो आपके लिए last option service center है आपके device में मादर बोड डेमज हो चुका है क्रिपया इसके बाद nearest को इस Samsung service center या mobile repair दुकन पर लेके जाएं और एक चीज कर सकते हैं अगर device का भी कभी on हो रहा है तो अपना phone किसी नए device के साथ exchange कर सकते हैं तो दोस्तो उम्मीद करते हूँ कि एजन करें आपके लिए helpful रहा होगा इस वीडियो को लाइक करके हमने चलेंज सब्स्रीप करना ना भूले